Hello everyone, welcome to my channel. तो यार तुम लोगों ने मुझे कमेंट करके सजेस्ट किया और इंस्टाग्राम पर मैसेज करके सजेस्ट किया कि भाई top gun मूवी का पोस्टर बना। तो लो भाई, मैंने तुम लोगों की सुन ली और आज की इस वीडियो में मैं top gun maverick का पोस्टर बनाने वाला हूँ। हालांकि मैं काफ़ी लेट हूँ क्योंकि मूवी रिलीज़ हुए बहुत टाइम हो चुका है और मूवी ने वर्ल्ड वाइड 1 बिलियन की कमाई भी कर ली है। बट वो कहते हैं ना, जो होता है अच्छे के लिए होता है। वैसे इसका यहाँ पर क्या सेंस बन रहा है पता नहीं, बट अपने हिसाब से समझ लेना। तो अब और ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए सीधे photoshop में चलते हैं। तो सबसे पहले मैं बैकग्राउंड में स्काई की इमेज ऐड करूँगा और इसको कॉम्पोजिशन के अकॉर्डिंग थोड़ा सा रोटेट करूँगा या थोड़ा सा ज़्यादा रोटेट करूँगा। और अब इस पर लेवल्स ऐड करूँगा जिससे कि इमेज में थोड़ा सा डेप्थ ऐड होगा और क्लियरिटी भी। अब जो मूवी के कैरेक्टर्स हैं उनको ऐड करूँगा। सारे कैरेक्टर्स को ऐड नहीं करूँगा, मुझे जितने कैरेक्टर्स की इमेज अच्छी क्वालिटी में मिले हैं उन्हीं को ऐड करूँगा। तो अगर किसी का फेवरेट कैरेक्टर मिसिंग हो जाए तो उसके लिए
I am sorry, Babu.
तो सबसे पहले मैं real action hero Tom Cruise को ऐड करूँगा। इसको क्रॉप करने के लिए मैं क्विक सिलेक्शन टूल का यूज़ कर रहा हूँ। सिलेक्शन क्रिएट होने के बाद लेयर मास्क ऐड कर लेंगे और अब सेलेक्ट एंड मास्क ऑप्शन में जाके इसके हेयर को रिफाइन एज कर लेंगे। अब एग्जैक्ट सेम मेथड का यूज़ करके मैं बाकी के कैरेक्टर्स को भी क्रॉप करूँगा और यहाँ ऐड करूँगा। अब इस इमेज से सबसे पहले मैं टेक्स्ट को रिमूव करूंगा, फिर इसको क्रॉप करूंगा। अब तुम्हारे मन में ये सवाल तो ज़रूर आ रहा होगा कि टेक्स्ट वाली इमेज क्यों डाउनलोड किया, बिना टेक्स्ट वाली इमेज डाउनलोड कर लेते। बट गूगल पर यही एक इमेज अवेलेबल है तो अपने पास कोई और ऑप्शन नहीं था।
अच्छा।
तो टेक्स्ट कैसे रिमूव करते हैं वो मैंने इस वीडियो में बहुत डिटेल में एक्सप्लेन किया है, तो इसको ज़रूर चेकआउट कर लेना। वीडियो के एंड में तुम्हें इसका लिंक मिल जाएगा।
ओके।
तो अब जब सारे कैरेक्टर्स यहाँ ऐड हो चुके हैं तो इनको मैं बैकग्राउंड के साथ ब्लेंड करूँगा और ब्लेंड करने के लिए मैं सभी को नीचे से इरेज करूँगा हल्का सा। अब इन सभी पर लेवल्स ऐड करूँगा सबका लाइटनेस बैलेंस करने के लिए, क्योंकि अभी किसी पर ज़्यादा लाइट पड़ रहा है तो किसी पर कम लाइट पड़ रहा है। अब सभी कैरेक्टर्स का कलर मैच कराने के लिए मैं कलर बैलेंस का यूज़ कर रहा हूँ। इन सभी पर मैं ब्लू टोन ऐड करूँगा क्योंकि बैकग्राउंड में स्काई ब्लू है।
अब इन सारे कैरेक्टर्स के बीच में स्पेस क्रिएट करूँगा। अभी ऐसा लग रहा है कि ये सब आपस में चिपके हुए हैं,
ये क्या बात करता है यार।
तो स्पेस क्रिएट करने के लिए मैं सॉलिड कलर लेयर ऐड करूँगा और स्काई का जो ऑरेंज कलर है उसको पिक करूँगा। अब इसको कैरेक्टर्स के नीचे की तरफ पेंट करूँगा। अब यही स्टेप्स को रिपीट करूँगा बाकी के कैरेक्टर्स के ऊपर। अब नीचे की तरफ मैं रनवे की इमेज ऐड करूँगा, जिससे कि पोस्टर में एक बेस ऐड होगा और मैं वहाँ मूवी का लोगो भी ऐड कर पाऊँगा। अभी फाइटर जेट मुझे बड़ा लग रहा है, लेकिन रनवे बिल्कुल सही है। तो जेट को छोटा करने के लिए मैं इसको डुप्लीकेट करूँगा। अब इसको छोटा करके बाकी चीज़ों को इरेज कर लूँगा, सिर्फ जेट को छोड़कर। तो ये हो गया है। अब मैं यहाँ फाइटर जेट की इमेज ऐड करूँगा, बट इस बार उड़ते हुए। इसका ब्लेंडिंग मोड स्क्रीन रखना है। उसके बाद इस पर लेवल्स ऐड करूँगा, फिर कलर बैलेंस से ब्लू टोन ऐड करूँगा और अब इसके किनारों को मैं इरेज कर लूँगा। अब जो रनवे की इमेज है उसके ऊपर लेवल्स ऐड करूँगा, इसको थोड़ा सा और डार्क दिखाने के लिए। अब मैं यहाँ वाइट रेक्टेंगल स्ट्रोक ऐड करूँगा, फिर इसका ब्लेंडिंग मोड सॉफ्ट लाइट रखूँगा एंड इसकी ओपेसिटी 50% रखूँगा। अब इसको रनवे वाली लेयर के पीछे प्लेस कर दूंगा, जिससे कि एक अलग इफेक्ट क्रिएट होगा। और ऐसा तुम लोगों ने बहुत सारी मूवी के पोस्टर में देखा ही होगा। अभी तो मुझे मूवी का नाम याद नहीं आ रहा है, मैं यहाँ स्क्रीन पर लगा दूंगा। और अब मूवी का लोगो ऐड कर लेते हैं। लोगो को बैकग्राउंड से सेपरेट करने के लिए मैं इस पर ड्रॉप शेडो ऐड करूंगा। और अब आखिरी काम जो कि मैं अपने हर पोस्टर में करता ही हूँ, एंड I am sure अभी तक तुम लोगों ने गेस कर ही लिया होगा।
नहीं।
इसके थ्रू मैं ओवरऑल इमेज की ब्राइटनेस, कंट्रास्ट और क्लैरिटी को बैलेंस करूंगा एंड कलर ग्रेडिंग भी करूंगा। तो ये था top gun maverick का पोस्टर। तुम लोगों को कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताना। अगर अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना और इसी तरह मुझे सजेशन देते रहना, मैं उस पर भी वीडियो ज़रूर बनाऊंगा। तो मिलता हूँ मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।